hello friends, नमस्ते, वेलकम है आप सभी का हमारे न्यू वीडियो में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, फाइनली आज मैं वीडियो लेके आ गई हूँ कि किस तरह से मैं अपने साड़ी में hanky को टक कर सकती हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहे थे, तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए और रिक्वेस्ट कीजिए करेंगे तो मैं ज़रूर वीडियो लाऊंगी। हाँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा बट वीडियो ज़रूर आएगा। तो ये रही मेरी hanky और चलिए मैं दिखाती हूँ किस तरह से अपने साड़ी में हम hanky को टक कर सकते हैं, कहीं भी बिंदास जा सकते हैं। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। तो उससे पहले आप लोगों से बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो फुल वॉच कीजिएगा और पसंद आएगा तो क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और प्लीज़ चैनल को subscribe करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा पहला स्टेप है, चलिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो इस तरह से हमें hanky को लेना है और लेने के बाद हमें इसे फोल्ड कर लेना है और फिर से एक बार फोल्ड कर लेंगे और इसको हम ट्रायंगल का शेप दे देंगे कुछ इस तरीके से। तो चलिए इसको टक करते हैं। तो इसको अगर चाहो तो आप शो करना चाहते हो तो साइड में कर सकते हो इस तरीके से, और अगर आप नहीं चाह रहे हो तो आप इसको हाइड करना चाह रहे हो तो हाइड भी कर सकते हो, बट ये भी बहुत ही बेस्ट है। तो चलिए हाइड करके भी आप लोगों को दिखा दे रहे हैं। तो इस तरह से जो हम प्लेट बनाए हैं साड़ी का, उसके नीचे टक कर लेंगे और करने के बाद आपका hanky जो है बिल्कुल भी नहीं दिखने वाला है। तो ये बहुत ही बेस्ट आइडिया है टक करने का, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो बस ये हमारा हो गया पहला स्टेप। चलिए अब चलते हैं स्टेप नंबर टू की तरफ। तो हमें इसको सेम प्रोसेस में मोड़ना है और उसके बाद हमको दोनों तरफ से हाफ हाफ कर लेना है। तो कुछ इस तरीके से हो गया है, देख सकते हैं आप। तो चलिए फिर से टक कर ले रहे हैं। तो इसको आप चाहो तो साइड साइड कर सकते हो, नहीं तो आप जहाँ प्लेट है वहाँ पे टक कर सकते हो। तो वहाँ भी आपका बिल्कुल ही हाइट रहेगा, दिखेगा बिल्कुल भी नहीं, और ये आपके प्लेट के नीचे रहेगा। तो बहुत बेस्ट ऑप्शन है, आप इसको आसानी से निकाल करके यूज कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे हमें जो है hanky को प्लेट्स की तरह फोल्ड कर लेना है, जिस तरह से हम प्लेट्स बनाते हैं साड़ी का, कुछ इस तरीके से। और ये बहुत आसानी से बन जाता है। और अब इसको हम बीच में एक बार फोल्ड कर देंगे।
और फोल्ड करने के बाद इसको हम बीच में से ही पकड़ करके ये फ्लावर्स का जो है ना, थोड़ा सा फ्लावर्स की तरह लगेगा और बहुत ही बेस्ट है तो इसको हाइड कर सकते हो। और अगर आप चाहो तो शो भी कर सकते हो, बट हाइड करोगे तो बेटर रहेगा। तो चलिए पहले मैं आप लोगों को शो में दिखा दे रही हूँ। तो इस तरह से आप चाहो तो पिन लगा सकते हो, नहीं तो इस तरह से अपने साड़ी में टक कर सकते हो। तो टक करना ज़्यादा बेस्ट रहेगा क्योंकि हमें निकाल करके यूज भी करना होता है। तो इस तरह से हम यहाँ पे टक कर देंगे और हाथों से कर देंगे प्रेस, ताकि अच्छे से हमारी साड़ी में वो एडजस्ट हो जाए, क्योंकि कॉटन की साड़ी रहेगा, कॉटन का hanky रहेगा तो बहुत ही बेस्ट लुक आएगा। और सेम साड़ी सेम hanky, तो आप लोग समझ ही सकते हो बहुत ही बेस्ट लुक आने वाला है। तो ये भी बहुत ही अच्छा सा स्टेप है। अगला स्टेप हमारा है, इसको हम फिर से ट्रायंगल का रूप देंगे और ट्रायंगल में करने के बाद हम इसको नीचे से फोल्ड करेंगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, तो इस तरह से करेंगे ना तो ये बहुत ही अच्छा सा डिज़ाइन बन गया है। और आप इसको हाइड करना चाहते हो तो अपने प्लेट्स के नीचे साइड में इस तरह से कवर कर सकते हो। और ये और मैंने आज ना ज़्यादा करके हाइट वाला ही बोला है, क्योंकि हमें कमेंट्स में जो मिला था वो हाइट का ही मिला था, इसलिए मैं शो में ज़्यादा नहीं दिखा रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। तो यहाँ से मैंने फिर से अपने hanky को लिया हुआ है और hanky को लेने के बाद मैं इस तरीके से फोल्ड करूँगी और फिर से एक बार कर लूँगी। और मैं इसको अब साइड में टक नहीं करने वाली हूँ, इसको मैं अपने जो पल्लू का प्लेट्स बनाई हूँ, तो आप कॉटन की साड़ी पहनेंगे तो बहुत बेटर रहेगा। तो आप इस तरीके से अंदर डालने के बाद आप पिन से इसको सिक्योर कर सकते हो और उसके बाद इसको आप बिल्कुल भी हाइड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे पिन नहीं लगा रही हूँ, सिर्फ आपको बता रही हूँ कि आप इस तरीके से कर सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम अपने सा, साड़ी के पल्लू में ले लेंगे और पिन लगाने के बाद जब भी हमें यूज करना होगा तो हम यहाँ से नीचे से थोड़ा सा पकड़ेंगे और यहाँ पे यूज करने के बाद फिर से हम उसमें छिपा लेंगे। तो ये बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, आपका बिल्कुल भी hanky दिखने वाला नहीं है। और ये देखिए बहुत ही बेस्ट है, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आपको कौन सा स्टेप ज़्यादा पसंद आया। तो चलिए चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। तो hanky को हमें हर में फोल्ड करना है, तो मैं इस, इस तरीके से कुछ चुन्नट टाइप का बना ले रही हूँ, जैसे साड़ी के प्लेट्स में बनता है, और इसी तरीके से मैं नीचे भी बनाऊंगी। ये देखिए, तो ये हमारा थोड़ा सा ना मटकी टाइप का हो जाएगा और बीच में आप चाहो तो अपना मोबाइल भी एडजस्ट कर सकते हो। बहुत बेस्ट ऑप्शन है, ये हमारे मोबाइल के लिए भी बहुत ही बेस्ट रहेगा। तो आप इस तरीके से अंदर टक करने के बाद आप मोबाइल को अपने सेफ रख सकते हो।
तो फ्रेंड्स ये रहा मेरा साड़ी टकिंग वीडियो। तो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, और अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। और चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, और बहुत प्यारी प्यारी वीडियो लेके आएंगे। तो पहले आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स कितना भी वीडियो डाल लो जब तक आप लोग देखेंगे नहीं तब तक मज़ा नहीं आएगा। तो आप लोग वीडियो को देखते जाइए और ढेर सारा प्यारे प्यारे कमेंट करते जाइए, और ऐसे ही मैं प्यारी प्यारी वीडियो लाती रहूँगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।